दोस्तो बजाज BS6 इंजन वाल चेंज करने के लिए दोस्तो हर 10,000 किलो मिटर पर मोबिल फिल्टर चेंज होता है पाँच हजार पर मोबिल फिल्टर चेंज नहीं होता है आप चाहें तो 5000 किलो मिटर पर भी मोबिल फिल्टर चेंज कर सकते हैं BS6 बजाज आटो का कप वाइल चेंज करना है और कैसे वाइल चेंज करना है आप इस वीडियो में जरूर देखें देखिए दिखाते हैं यह बोल्ट है 14 नमर का यह अपने तरफ यह लगा लीजिएगा यहां पर देख रहें अपने तरफ कीजिएगा खुल रहा है देख रहे हैं इसके बाद दिबाले लीजिएगा खुल यहां मोईल गिरेगा खुल रहे हैं देखिए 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 दुस्तों इस मोईल पल्टी हर 5000 किलोमेटर पे चेंज करना है या 45 दिन पे देख रहे हैं देख रहे हैं इस बोल्ट को है 14 नमबर रिखनी से ढिला कर लेजिएगा उसके बाद दालिएगा जाने करें जाने का तो तक क्या है कि सबसे बड़ी प्रोलम क्या है कि मोबिल चेंज जो करना है यह बीएशिक्स गाड़ी है टाइम से ही मोबिल चेंज कीज़ेगा नहीं तो इंजन में रहुत्रा का प्रोलम आ सकता है कि सिलिप काड़ सकता है टाइमिंग चेंड को प्रोलम कर सकता है कि स्ट्राइडिंग प्रोलम करें यह से अच्छा है या तो 45 दिन कि यह जो फिल्टर है यह जो देख रहे हैं यह फिल्टर देख रहे हैं यह आपका हर 10,000 किलोमेटरे चेंज होगा हर 10,000 किलोमेटर चेंज करना है इसको घर चल चुका है यह बी आज मोई फिल्टर सेंज करेंगे वह भी दिखाएंगे चलिए यह मोबिल साफ कर लेना इनट जोहें वह साफ करना है आप विडियो बना रहे हैं क्योंकि इस विए से बहुत आप लोगों ने बोला था इस लिए इस विडियो बनाना पड़ रहा है यह मोबिल गिर रहा है देखिए यहां से चोदा नमर इंगरी से खोल लिएगा अपने तरफ घिचना है यह बाहर की तरफ पीछे की और घिचना है पुल जाएगा मोबिल गिर रहा है यह बहुत और चलिए मोबिल डालना है यहां से देखिए यह जो है हरावला कैप यह देखिए यह कैप आप देख रहे हैं हरा कैप यहां पर रहेगा यह देखिए देखिए गुना पर आता है ठीक है यह देखिए गुना पर आता है यह है यह है अगर यहां पर भी रहता है तो आपको चेंज करना होगा कर देने हैं मोबिल क्या खुल लिए आ कि ओमोबील क्यों इस थां दिभी इक निभी हर थो देकिक घिर हलिए इसलिए नहीं करें कि भी नीचे भी गिर सकता है मैं आप से थे सर्वीस कर सकते। मोबी पल्टि कर सकते हैं पांच अरगेलमेटर पर दोस्तों जो इंजन का ड्रेन बोल्ट खोल की 14 उन्पर उस सारा मोबिल गे चुका है देखिए अब आप इसको तस रहे हैं कि देखिए एक अक आपर है दिख रहे है इसको कस रहे हैं है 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 हाँ एक बात और दोस्तों copper baser copper baser लगाना जरूरी है क्यों copper baser अगर नहीं लगाएगा तु लिख भी कर सकता है copper baser कर छूड़ेगा नहीं यह अराम से हाथ से चला दाएगा यह उतना ही तो देखिए लगा दिये हैं है ठीक है हम टाइट कर रहे हैं चाहरा सहीं टाइट करना है जाए टाइट कीजिएगा तो सिलीब हो सकता है लाईए ताइट हो गया एक अब हम गयर बक्सा को जो गयर बक्सा है वह वह अलबविर आते हैं देखें यह नंबर का पाना है इसी आपको खुलेगा धिला कर लिए हैं देखे अब खोल रहे हैं यहां लगा दिये हैं अब यहां से मोबील गिरेगा यह हर सर्विस में आपको 15 किलोमेटर पर आपको करना है या फिर 45 दिन या जो हम गेज बताएं थे मोबील गेज कि इस पह देखें कि यहां इतना में मोबिल रहेगा तो आस इतना देख रहे हैं कि ई क्किंद कि हम सिंग्यल है इस वीडियो बनाने में धिक्कत हो रहा है यह हैं बजाज कोंपेक्ट का मोईल चेंज हो रहा है है सबस्टरा प्रोलम यह होता है कि लोग चेंज नहीं कर पाते हैं समय से मोबिल पल्टी नहीं करते हैं गड़ी में जिसके बस से इंजन में प्रोलम आ जाता है कि लंबा विडियो हो जागा इसी विए यहां पर रोकते हैं जब मोबिल गेरवक्सा गीर जाएगा तो फिर हम दिखाते हैं दोस्तों और जिए लेकर रहें दिखिए इसको सहारा सही करना है ज्यादा नहीं कि टाइट करना है इसले भी हो सकता है इस बात को ध्यां रखिएगा चलिए यह यह भी टाइट हो गया है हम चालते हैं फिल्टर क्यों चलिए यह हो गया आपका मोई फिल्टर देख रहे हैं कि हम मोई फिल्टर मेरे पास पुलर है देखिए पुलर है यह दिला करेंगे देखिए अप अंदर क्योड इसको करना है खुब देखिए मैं तरी धिला हो गया यह दोस्तों कप चैंज करना हर 10,000 किलोमेटर पर चैंज करना है यह पांजर किलोमेटर पर नहीं होता है हर 10,000 किलोमेटर पर होता है यह सो खोल रहे हैं दखे यहां पर जो मोबिल है दिखाते हैं आपको सई से साफ कर लेना यह फिल्टर हैं यह फिल्टर यहां पर सई साफ कर लेना है हम कपला से साफ कर लेते हैं देखिए वीडियों साइद दिख रहा है दूप है जिसके बैसे प्रोल्म कर रहा है देखिए दोस्तों हम साफ कर लिए है अब हम रहा है दिसमी स्क्यास का मोई फ्लीटर लगाते हैं देखिए बजास का है बजास का है पाटनर वरी रही है देखिए अब यहां पकड़िये गा देखिए फिल्टर यह भी है देखिएगा यह जो है सहारा है एक इसको भी ज्यादा टैट किजए गास तो जाटा लिक हो सकता है ठीक है इस बात को ध्यां रखेएगा फुल्टर पाना लगा दिए हैं देखिए सहारा से की जगा टाइट जादकी जगा ओरी लिक हो सकता है अब कस रहे हैं देखिए कसने समय अपने तरफ घिचता है अपने तरफ बाहर के और घिच रहे हैं देखिए बाहर के और घिच रहे हैं खोलते समय अंदर क्यों करना है दोस्तों यह जो फिल्टर है कसा आ गया इंजने मुबिल डालना है हर जो दस जार किलिमेटर पर अगर फिल्टर चेंज होगा यह किकेश है आको ढलना है एक यह को मिल डालना है अगर फिल्टर चंज नहीे होगा तो ट्रवाइब देखिए हम मूबिल डालने के लिए क्याप फोल चुके हैं यहां देख रहे हैं यह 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 यहां दालेगे इक पेज़ूद उपड़ेगा की ले चुके है और यहां डाल दिये ठीक है अब इसमें मोबिल डालेंगे देख रहें इसके दिवरें डालेंगे यह मंग मेरे पास है नापने वाला लिटर इसमें देखिए दोस्तों पाइल एक लिटर आट सो डालना है क्योंकि हमने यहां पर मोबिल फिल्टर चेंज किया है जो लंबा हो जागा देखिए एक लिटर हो गया है देखिए एक लिटर अब डाल रहे हैं अब आप लेते हैं और सब्सक्राइब दोस्तों अब भी डाल रहे हैं देखिए अब कर आट अब कर दो देखिए जब मोई फिल्टर चेंज होगा उसके समें एक लिटर 800 डालना है अगर मोई फिल्टर चेंज नहीं होगा तो चेंज नहीं किज़ेगा उसके समें एक लिटर मोई फिल्टर चेंज करना है यह तो हम बता दिए हर 10,000 किलोमेटर पर आपको मोई फिल्टर चेंज करना है देखिए डाल रहे हैं क्योंकि अभी अभी किया है दिकत पूर रहा है मोई डालने में दोस्तों कि देखिये दोस्तों डाल रहे हैं यहां से डाल लिएगा इस बात को धिया रखेगा हर दहार किलोमेटर पर मोई फिल्टर को चेंज करना है कि हर 50,000 किलोमेटर पर मोई पर टिकारना फिल्टर कीजिए कि अगा आपने से एक लिटर श्हावसा इंजिन्यमर ड़ाया रघंड साथ कि यू अट सब्सक्राइब कि हमने टेक्टर आप साथ नोबिल डाल दिया है लोगी ज़िए है कि अब राट जब्सक्राइब और बता देते हैं इस बात पर देखिए एक बर हम फिर बता रहे हैं दोस्तों यह आपका मोबील गेज है तो सर्विस कब करना है 45 दीन पर सर्विस करवा लेन नहीं या बर पांस जार किलियों किलूमेटर पर आपको मोबील पलुटी कर लेना है या अगर यह जो दो लाइन देख रहे हैं अगर यहां पर भी रहेगा तो आप होई पलटी कर दीजिएगा perfect मूबिल यहां से डालने पर होता है इंजनर प्रोगलम करता है जब जैसे सब मोबिल डाले बंखिये अभल दी इसको किसरें अब घर बॉक सीना ना थे सब्सक्तियर दोश्ता путусов में ड्वक आप गरी आपूळाक्स में डोस्तों डॉल्क्राप की आप तीम अप्रम दीन पहले ही क्याप खुल रहे हैं यहाँ पर यहाँ पर कीप लगा देना है इसके बाद 300 ग्राम जो मोबील है यहाँ पर डाल देना है दोस्तों कहीं भी किसी के भी पोसिस कीजिएगा कि हर टाइम से ही मोबील पल्टी कर लीजिएगा कहीं भी करवाईए लेकिन गाड़ी आपका है प्रोलम आपकड़ेगा बजाज CNG गाड़ी मोबील पर ही चलता अगर लेट कीजिएगा तो इंजन में पोलम आ सकता है इसलिए फिर बोल रहे हैं 5000 किलोमेटर पर सर्विस करवा लेना है मोबील पल्टी कर लीजिएगा या 45 दिन होगा तब करवा लीजिएगा या जो मोबील हम बताएं थे उसके शेयर करें साथ ही साथ सब्सक्राइब करके बिल नोटिफिकेशन आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारा हर वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे